हेलो फ्रेंड्स, क्या बच्चों को आप डेली डायपर पहना सकते हैं? क्या ये सही है? तो अगर आपके मन में भी ये सारे सवाल हैं तो आज के वीडियो में मैं आपके सारे डाउट्स क्लियर करने वाली हूँ। देखिए, बच्चों की स्किन बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और सेंसिटिव होती है, तो कोई भी चीज़ हम उन पर यूज़ करते हैं तो हमें जो है बहुत ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत होती है कि कहीं इससे बच्चे को कोई दिक्कत तो नहीं हो जाएगी। अब बात करें Diapers की, तो आप बच्चों के लिए Diapers यूज़ कर सकते हैं। आप अगर चाहें तो पूरा पूरा दिन भी डायपर यूज़ कर सकते हैं, पर डायपर यूज़ करते वक्त आप ऐसी कुछ गलतियां कर देते हैं जिससे कि क्या होता है, बच्चे को बहुत ज़्यादा रैशेज़ हो जाते हैं, बच्चे को इन्फेक्शन हो जाता है। सबसे पहली चीज़ आपको ध्यान रखना है कि आपको डायपर जो ख़रीदना है वो एक अच्छी क्वालिटी का डायपर ख़रीदना है। जैसे मैंने बोला कि बच्चे की स्किन बहुत सेंसिटिव होती है, तो आप अगर लोकल कोई भी डायपर ख़रीद लेंगे तो उसमें जो है डायपर की क्वालिटी अच्छी नहीं है, उसमें एब्जॉर्प्शन अच्छे से नहीं होगा। बच्चा अगर यूरिन पास करता है, सुसु करता है तो अच्छे से एब्जॉर्ब नहीं होगा, बच्चे की स्किन में जो है प्रॉब्लम हो सकती है। तो एक अच्छा क्वालिटी का डायपर लीजिए। आजकल मार्केट में बहुत अच्छे डायपर आ रहे हैं जिसकी एब्जॉर्प्शन जो है अच्छी होती है, जेल बेस्ड Diapers आ रहे हैं, आप वो यूज़ कर सकते हैं। नंबर टू, जो चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि जब आप डायपर खरीद रहे हैं तो उसका साइज़ जो है वो सही होना चाहिए। डायपर ना तो ज़्यादा छोटे होना चाहिए ना ज़्यादा बड़े होने चाहिए। देखिए, साइज़ की बात करें तो जब भी आप डायपर ख़रीदते हैं तो उसके ऊपर मेंशन होता है कि बच्चे की एज या फिर 10 किलो तक के बच्चे के लिए आप यूज़ कर सकते हैं, तो आपको पहले वो चीज़ देखकर ही वो डायपर ख़रीदना चाहिए। और देखिए, ज़्यादा टाइट डायपर लेंगे तो उससे क्या होगा कि बच्चा जो है अच्छे से पैर मूव नहीं कर पाएगा और बच्चे को बहुत टाइट फील होगा, बच्चा अनकंफर्टेबल होगा। अगर ज़्यादा लूज डायपर लेंगे तो डायपर जो है वो लीक हो जाएगा, बच्चा अच्छे से सो नहीं पाएगा। तो इन प्रॉब्लम से बचने के लिए एक सही साइज़ का डायपर सेलेक्ट करना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि होता क्या है कि जब बहुत ज़्यादा देर तक हम बच्चे को एक ही डायपर पहना के रखते हैं तो इससे कई बार बच्चे को एलर्जी हो जाती है या रैशेज़ हो जाते हैं। और अगर बच्चा जो है पूप कर देता है, मतलब पॉटी कर देता है, तो तुरंत आपको बच्चे का डायपर चेंज करना चाहिए। इसके अलावा आजकल ऐसे Diapers भी आ रहे हैं जिसमें इंडिकेटर्स होते हैं कि डायपर जो है फुल हो गया है, तो आप वो वाले Diapers खरीद सकते हैं। अब बात करें कि बच्चा जब रात भर सोता है तो क्या फिर भी हमें तीन से चार घंटे में डायपर चेंज करना चाहिए? तो देखिए, रात के लिए आप जो है ओवरनाइट Diapers आते हैं जो कि आठ घंटे के लिए आप यूज़ कर सकते हैं, वो Diapers आप खरीद सकते हैं। अब सबसे ज़रूरी चीज़ होती है हाइजीन मेंटेन करना। देखिए, डायपर यूज़ करते सब हैं, पर किसी बच्चे को ज़्यादा रैश होते हैं, किसी को बिल्कुल भी रैश नहीं होते। जैसे मैं अपनी बात करूँ तो मैंने अपने बच्चे के लिए डायपर यूज़ किए हैं। जब डायपर आपको बच्चे का चेंज करना है ना, तो डायपर निकालने के बाद तुरंत दूसरा डायपर नहीं पहनाना है। जब डायपर आपने निकाला, उस एरिया को आप कॉटन से यानी रुई को पानी में भिगोकर उस एरिया को अच्छे से क्लीन कीजिए, या फिर आप वाइप यूज़ करते हैं तो वाइप यूज़ कीजिए। तब आप उस एरिया पे, डायपर एरिया पे या तो आप नारियल का तेल लगा सकते हैं या फिर कोई क्रीम जो होती है वो लगा सकते हैं। अब रैश क्रीम का मतलब ये नहीं कि बच्चे को रैश हो गया तभी लगाना है। बच्चे को रैश से बचाने के लिए आप रैश क्रीम जो है दिन में एक दो बार लगा देंगे तो दिक्कत नहीं होगी। इसके बाद देखिए, कोशिश कीजिए कि बच्चे को दिन में दो से तीन घंटे जो है बिना डायपर के भी रखें।
मैं समझ सकती हूँ कि बहुत मुश्किल होता है, आपको काम करना होता है या फिर आप वर्किंग है, आपको बाहर जाना है, घर में भी बहुत काम होते हैं और आप सोचते हैं कि डायपर के बिना रखेंगे तो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएंगे। पर दिन में दो घंटे या तीन घंटे का ऐसा टाइम रखें जिसमें आप बच्चे को जो है कॉटन के नैपीज़ पहना सकते हैं या क्लोथ डायपर पहना सकते हैं या बच्चे को कॉटन के पजामे पहना सकते हैं। अब अगर बच्चे को मान लीजिए रैशेज़ हो जाते हैं, थोड़े बहुत रैशेज़ हुए हैं, तो आपको इसमें क्या चीज़ ध्यान रखनी है कि जब बच्चे को थोड़ा भी रैश आपको लग रहा है तो उस टाइम पर डायपर आपको नहीं पहनाना चाहिए। अगर आप इस टाइम पर भी बच्चे को बार बार डायपर पहना रहे हैं ना, तो जो रैश वाली प्रॉब्लम है वो ज़्यादा हो जाती है। तो उस टाइम पर अच्छे से रैश फ्री क्रीम लगाइए, उस एरिया को अच्छे से क्लीन रहने दीजिए, थोड़ा सा आप कॉटन के नैपीज़ पहनाइए या पजामा पहना दीजिए खुला। इससे क्या होगा, इससे बच्चे की स्किन को अच्छे से हवा लगेगी और वो जो रैश हुए हैं ना वो जल्दी ठीक हो जाएंगे। देखिए, रैश क्रीम आपको बच्चे के लिए जो यूज़ करनी है वो आपको वो वाली यूज़ करनी है, कोई अच्छे ब्रांड एक तो पहले आप सेलेक्ट कीजिए, और जब भी रैश क्रीम खरीदते हैं तो उसमें जो है जिंक ऑक्साइड होना बहुत ज़रूरी है। ये जो जिंक ऑक्साइड होता है ना, यही बच्चे के जो रैशेज़ हैं उनको ठीक करता है, उनको होने से रोकता है। तो फ्रेंड्स, इन सारी चीज़ों का ध्यान अगर आप रखते हैं ना बच्चे को डायपर पहनाते वक्त, तो मैं गारंटी ले रही हूँ कि आपके बच्चे को रैश की प्रॉब्लम होगी ही नहीं। अगर आप ये देखना चाहते हैं कि बच्चे के लिए कौन सी वाइप्स अच्छी हैं, कौन से डायपर्स हैं जो बच्चे के लिए हम यूज़ कर सकते हैं, या फिर कौन से क्लोथ डायपर हैं, तो उन सभी का लिंक आपके लिए मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां जाकर उसको चेक कर सकते हैं। आई होप आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही होगी।